हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे इस चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आप सबके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। तो देखिए, ये है magic mop. तो ये देखिए हम सबके घर में रहता है और इस तरह से जब काफ़ी टाइम हमें हो जाता है इसे यूज़ करते तो देखिए इस तरह से ये हो जाता है बिल्कुल काला काला सा और इसमें डर्ट और जर्म्स वगैरह भी हो जाते हैं। तो आज मैं आपको इसी को जो क्लीन करने का कुछ आपको आइडिया दूंगी, तो किस तरह से आप इसे क्लीन कर सकते हैं, तो कुछ टिप्स मैं आपको बताऊंगी जिससे आपका ये मोप बिल्कुल नए जैसा तो नहीं होगा, लेकिन फिर फिर भी जो है फोर्टी फिफ्टी परसेंट तक बिल्कुल जर्म फ्री और क्लीन हो जाएगा। तो और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो एक लाइक कर लीजिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि नई नई वीडियो आपको मिलती रहें। तो सबसे पहले देखिए जो magic mop होता है, जो इसकी बकेट है, उसमें हम इस तरह से पानी भर लेंगे। जो सादा पानी होता है वो ही मैंने इसमें भरा हुआ है। और इस तरह अपने मोप को इसमें हम डालकर थोड़ा सा पुश करेंगे थोड़ी देर के लिए, ताकि जो भी इसमें मोटी मोटी डर्ट गंदगी वगैरह लगी है वो पहले साफ़ हो जाए। और फिर इस तरह इसके बाद हम जो है इसमें आगे का प्रोसेस करेंगे। तो इस तरह से देखिए करने के बाद जो गंदगी वगैरह लगी थी वो साफ़ हो जाएगी। और जो इस पानी को है हम बाहर निकाल देंगे। और इसमें उसके बाद देखिए फिर से मैंने इस बकेट में पानी भर लिया है। और उसके बाद जो भी सर्फ आपके पास है वो आप ले सकते हैं। और यहाँ पर देखिए डिटोल है और जो फ्लोर क्लीनर है वो है। तो जो भी फ्लोर क्लीनर क्लीनर आप यूज़ करते हैं, लाइजोल वगैरह, वो भी यूज़ कर सकते हैं, और डिटोल और सर्फ। तो देखिए इस तरह से मैंने डाल दिया इसमें फ्लोर क्लीनर को। और ये देखिए डिटोल भी मैंने इसमें दो ढक्कन जो है वो डिटोल डाल दी है और जो सर्फ है वो भी इसमें डाल दिया है। तो ये जो सर्फ मेरे पास था मैंने वही लिया है और जो आपके पास हो आप वही यूज़ कर सकते हैं। तो ये मेरे पास दो थे तो मैंने इनमें से दोनों में से डाल दिया है, तो आप चाहे तो एक भी डाल सकते हैं। और इस तरह से फिर अपने मोप को इसमें हम रख कर और अच्छे से हिलाएंगे ताकि जो हमारा ये जो भी हमने डाला है इसमें सर्फ और डिटोल वगैरह ये सब आपस में अच्छे से मिल जाए। और इसके बाद देखिए इसे हिलाते हुए हम इसको फिर थोड़ी देर के लिए दस पंद्रह पंद्रह मिनट इसको मोप को इसी में छोड़ देंगे हम। और उसके बाद फिर हम देखेंगे इसको थोड़ा सा हिलाकर हम फिर से अपने मोप को वापस निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं जो पानी हमारा कितना गंदा हो चुका है और मोप है जो बिल्कुल साफ़ हो गया है। अगर इसके बाद आपको और भी बिल्कुल साफ़ चाहिए तो इस थोड़ा सा पानी और लेकर इसमें आप सर्फ डालकर और इसको एक बार फिर से आप अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए हमारा जो मोप है वो हेड से हटाए बगैर ही हम साफ़ कर सकते हैं, क्योंकि मशीन वगैरह में अगर हम इसको हटा कर करते हैं तो ये हमारा जो है रोड है ये ख़राब होने का डर होता है। तो देखिए अब ऐसे इस तरह से इसको हिलाकर एक बार लास्ट बार और हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे और फिर इसको सुखा लेंगे। तो देखिए कितना अच्छी तरह से हमारा मोप साफ़ हो चुका है और बिल्कुल जो जर्म फ्री हो गया है। तो वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक लाइक कर दीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।